हिंद, वंदे मातरम, बहुत बहुत स्वागत है आपका Team Nishtha पर। तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं ITBP के बारे में, Indo Tibetan Border Police क्या करती है, कहां पर डिप्लॉयड है, क्या इसकी अप्रॉक्सीमेटली स्ट्रेंथ है, आ, कौन कौन से काम जो है कब कब इसे दिए गए, अलग अलग टास्क कब दिए गए, इसका कह लीजिए मैंडेट क्या है, इन सब के बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। आ, स्वागत है, मैं Sandeep Bansal, ex assistant commandant bsf, आपका स्वागत करता हूं इस पर्टिकुलर सीरीज में जिसमें हम फोर्सेस के बारे में शॉर्ट वीडियोस बना रहे हैं, just to make you more aware about the forces. शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। तो सबसे पहले ITBP के बारे में बात करते हैं। So ITBP it is one of the central armed police forces, CAPF, जो आज के समय पर हम जो टर्मिनोलॉजी यूज करते हैं। 1962 में इसकी जो है स्थापना होती है aftermath of Sino Indian war. देखो, इंडो चाइना वॉर 1962 India के लिए एक बहुत बैड एक्सपीरियंस था, आ, क्योंकि आजादी हुए को 15 साल हुए थे, हिंदी चीनी भाई भाई का नारा दिया गया था, बट इंडो चाइना वॉर के बाद हमें ये रियलाइजेशन हुआ कि एक डेडिकेटेड फोर्स होनी चाहिए तिब्बत बॉर्डर पर, इंडो चाइना बॉर्डर पर। So it is one of the seven central armed police forces जिसका मकसद है बॉर्डर सिक्योरिटी को, तिब्बत बॉर्डर की सिक्योरिटी को इंश्योर करना, disaster response, maintaining the ecological balance. इसके अलावा उसको क्या-क्या टास्क दिए गए। अब इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड देख लेते हैं। अच्छा, इंटरेस्टिंग है कि इनिशियली जो इसका की स्थापना हुई थी वो CRPF एक्ट के तहत हुई है, ठीक है, raised under the CRPF act. और ITBP जो है इनिशियली रेज की गई थी मात्र चार बटालियन से, किस स्ट्रेंथ से, for intelligence gathering and border security. 1965 to 67 में बात करें, दो वॉर्स हुई हमारी India पाकिस्तान के साथ, 65 में वॉर हुई, फिर 71 में हुई। 71 की वॉर काफी डिसाइसिव थी जिसके बाद बांग्लादेश बना। इसमें भी जो है वॉर टाइम सर्विस जो है ITBP ने दी, participated in both the wars, Indo Pak, Pak war. उसके बाद 1978 में कह लीजिए रीऑर्गेनाइजेशन होता है, restructured with nine service battalion, four specialist battalions and two training centres. बाद में चलकर ITBP एक्ट आता है 1992। तो आप देख सकते हैं स्थापना 1962 में, उसके लगभग 30 साल बाद जाकर है ITBP एक्ट आता है। दो हज़ार चार में एक्सपैंड किया जाता है इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी को, यह भी इंटरेस्टिंग है। इसको पूरा का पूरा इंडो चाइना बॉर्डर दिया जाता है, क्योंकि इससे पहले जो असम राइफल थी वो थी आपके सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश में। सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश में जो इंडो तिब्बत या कह लीजिए इंडो चाइना बॉर्डर था वो कौन गार्ड कर रहा था? असम राइफल। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी असम राइफल से लेकर किसको दी गई? ITBP को। तो ITBP आज के समय पर लगभग आप कह सकते हैं 3500 किलोमीटर का जो बॉर्डर है, इंडो चाइना बॉर्डर है, उसको गार्ड करती है। आज के समय पर अगर हम इसकी एक्टिव कह लीजिए स्ट्रेंथ देखें तो अराउंड 90,000 है और बजट जो है लगभग एक बिलियन डॉलर या 8600 करोड़ में आप देख सकते हैं। अगर हम इसका ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर की बात करें, दो कमांड आपको देखने को मिलती है, headed by an IPS officer, DG rank, director general. उसके नीचे आपको दो कमांड है, Additional director general ADJ rank में, और उस एडीजी रैंक में uh, पाँच फ्रंटियर्स हैं हेडेड बाय आईजी रैंक और उसके बाद आपके सेक्टर्स आते हैं sectors are headed by DIG जैसे हमने bsf में देखा था वहाँ पर जो है फ्रंटियर उसके बाद सेक्टर्स एंड then आपका battalion headed by the commandant rank और कंपनी कमांडर कौन है? कंपनी कमांडर आपका असिस्टेंट कमांडेंट है। ठीक है तो 62 battalion 56 regular four specialist two rescue battalion ठीक है जी। स्ट्रेंथ ये लगातार बढ़ती जा रही है। ITBP की स्ट्रेंथ खासकर जो है रिसेंटली अगर हम देखें इंडो चाइना के साथ जो हमारे चाइना के साथ जो हमारे रिलेशन है उसके बाद जो है इंडो चाइना बॉर्डर पर जो तनातनी रही 2020 में गलवान वैली में, उसके बाद ITBP की स्ट्रेंथ लगातार बढ़ रही है। नेक्स्ट अगर हम ऑफिसर्स की बात करें तो assistant commandant deputy commandant second in command commandant DIG IG additional DG special DG DG ठीक है, ये आपका ऑफिसर में रैंक स्ट्रक्चर है। नॉन ऑफिसर पर्सनल ठीक है जी, उसमें हम कह सकते हैं एएसआई एसआई इंस्पेक्टर सूबेदार या कह लीजिए इंस्पेक्टर सूबेदार मेजर ठीक है। और then आपका ओआरस में अदर रैंक्स में constable head constable women officers की बात करें तो बहुत रिसेंटली 2021 में जो है वुमेन ऑफिसर्स जो है इंडक्ट की जाने लगी हैं ITBP में as an officer as a combat जो है कॉम्बैट ऑफिसर्स असिस्टेंट कमांडेंट अब हम ये कह सकते हैं कि पाँचों CAPF जो एग्जाम होता है assistant commandant direct entry examination सारी की सारी फोर्सेस में वुमेन ऑफिसर्स आर अलाउड ठीक है जी। स्पोर्ट्स एक्सीलेंस की बात करें, क्योंकि इनकी डिप्लॉयमेंट जो है बहुत कह लीजिए टफ टेरेन में है हाई ऑल्टीट्यूड एरियाज में है तो आप देख सकते हैं ice hockey became a very natural for ITBP personnel to get partic to participate in. So ice hockey team is one of the strongest, winning multiple national champions. उसके अलावा नेशनल रिप्रेजेंटेशन रही है, बहुत सारे ITBP प्लेयर्स जो हैं आपको यहाँ पर मिलते हैं। Like recently India ice hockey championship भी इन्होंने जीता, ITBP की टीम में जीता। uh, इसके अलावा कम्युनिटी एंगेजमेंट की बात करें तो सिविक एक्शन प्रोग्राम बहुत इंपॉर्टेंट सिविक एक्शन प्रोग्राम जो है रिमोट बॉर्डर एरियाज के लिए किया जाता है। रिसेंटली एक इनिशिएटिव भी कहा गया कि यहाँ पर हमारा देश की स्टार्टिंग होती है, rather than saying it it is a last village, we should call it as a first village. ठीक है जी। और फ्री मेडिकल कैंप्स जो है, health hygiene care important in the for the border area, border population. उसके अलावा educational support, 21 ITBP public schools across India run by ITBP personnel और लोकल कम्युनिटीज को नीड को पूरा करते हुए। एक और इंटरेस्टिंग चीज है ITBP के बारे में, ITBP is one is the only CAPF जिसमें आपको कॉम्बेटाइज्ड स्ट्रेस काउंसलर्स मिलते हैं। ठीक है, इंटरेस्टिंग है, कॉम्बेटाइज्ड स्ट्रेस काउंसलर्स मिलते हैं। <clears throat> ये जो काउंसलर्स हैं they range from deputy commandant या you can say from head constable to deputy commandant rank, ensuring comprehensive support.
और डुअल रोल आपको देखने को मिलता है, they help in, uh, improving education for ITBP personnel and their wards, their, uh, kids, और, uh, जो है स्ट्रेस मैनेजमेंट का भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, जो कि कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा हमेशा से मुद्दा रहा है कि फोर्सेस में एक स्ट्रेस मैनेजमेंट होना बहुत जरूरी है, considering that they are serving in a very tough, uh, locations. Himveer wives welfare association, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं like, uh, non profit organisation supporting ITBP families and dependents, skill development पे काम करते हैं, कम्युनिटी आउटरीच, जो कि लगभग सारी फोर्सेस में आपको वाइफ्स वेलफेयर एसोसिएशन मिलता है। एंड, uh, अगर हम सेक्रीफाइसेस की बात करें तो देखो ITBP के केस में आप देखेंगे कि जो, uh, विजअवी अगर मैं bsf की बात करूँ या फिर मैं बात करूँ CRPF की, तो उस केस में जो है आपको, अ, अ, जो सेक्रीफाइसेस है, सुप्रीम सेक्रीफाइस कम देखने को मिलते हैं, ठीक है, क्योंकि लोकेशन वाइज बहुत टफ है, क्लाइमेटिकली बहुत टफ है, ऑपरेशनली उतने ज्यादा टफ एरियाज नहीं है अगर रीसेंट ईयर्स को छोड़ दिया जाए। उससे पहले बहुत ज्यादा आपको वहाँ पर कह लीजिए इंडो चाइना बॉर्डर पे मूवमेंट देखने को नहीं मिलती थी, ठीक है। अ, अगेन ठीक है, मैं बहुत ही जिम्मेदारी के साथ कंपेयर कर रहा हूँ बाकी फोर्सेस के साथ, ठीक है, क्योंकि, अ, लाइक bsf डिप्लॉयड है जम्मू बॉर्डर पे, इंडो पाकिस्तान बॉर्डर पे, तो वहाँ पर आपको ज्यादा जो है, अ, कह लीजिए ऑपरेशनली काफी टफ रहता है। सिमिलरली CRPF की काफी बटालियंस हैं, अ, नक्सल प्रभावी क्षेत्र में, वहाँ पर काफी कह लीजिए, अ, चैलेंज रहता है ऑपरेशनली, तो उस केस में कंपैरेटिवली जो है कम चैलेंज है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं terrorist encounter, assistant commandant Ashok Kumar, so he was a martyr, uh, way back in 1998, ठीक है जी। सो राणा, uh, अशोक कुमार राणा, सॉरी ये इंस्पेक्टर राजकुमार, देन आपका माउंट एवरेस्ट एक्सपीडिशन और काबुल एम्बेसी, ठीक है जी। अब रिसेंटली अगर आप देखेंगे ITBP को apart from within the, uh, country border, उसके बियॉन्ड भी ड्यूटीज दी गई हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं काबुल एम्बेसी को प्रोटेक्ट करने की जिम्मेदारी ITBP को दी गई। अ, रिसेंट डेवलपमेंट्स में बात करें तो श्री राहुल राजगोत्रा आईपीएस, उन्होंने चार्ज लिया 1 जनवरी 2024 को। अ, फर्स्ट वुमेन ऑफिसर, ये हमने ऑलरेडी डिस्कस किया 2021 से एज असिस्टेंट कमांडेंट भर्ती होनी। नेक्स्ट आपका बॉर्डर पेट्रोलिंग, सो ITBP का प्राइमरी रोल 3488 किलोमीटर का इंडो चाइना बॉर्डर को पेट्रोल करना, को गार्ड करना, और क्या बटालियंस है that we have already discussed. But जो सबसे बड़ा चैलेंज है एक्सट्रीम क्लाइमेट कंडीशंस। अगर आप ITBP की कैजुअलिटीज की बात करेंगे तो क्लाइमेट रिलेटेड कैजुअलिटीज वो ज्यादा मिलती हैं देन द ऑपरेशनल कैजुअलिटीज, क्योंकि बहुत टफ लोकेशंस में काम करते हैं और इसीलिए, अ, कह लीजिए हर इंडियन को प्राउड है ITBP फोर्स पर। High altitude post, outpost at an elevation up to 18,000 feet, ठीक है, 18,000 and even beyond that. So long range patrol आपको देखने को मिलता है <coughs> क्योंकि बहुत टफ लोकेशंस है। अ, रिसेंटली like all the CAPF को नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स की बटालियंस में ड्यूटीज भी दी गई हैं। So they have a certain areas, ठीक है। उसी तरीके से ITBP भी डिजास्टर रिस्पॉन्स में अपना रोल प्ले करती है, ठीक है जी। यहाँ पर आप देख सकते हैं force maintain eight regional rescue response centres across Himachal Pradesh, Uttarakhand, North East India, and like avalanche rescue, specialised training for snow related disasters, ठीक है जी, rapid deployment and seismic events, उसके अलावा फ्लड रिलीफ में सब जगह जो है ITBP काम करती है। Mountaineering expedition again because they are serving in tough areas, ठीक है, हाई ऑल्टीट्यूड पोस्ट पे, तो ये जो है ऑटोमेटिकली कह लीजिए इसमें बहुत अच्छा करते हैं। अगर आप देखेंगे successful ascent of major Himalayan peaks, continuous training in advanced mountaineering techniques, exploration. So anyone who is very much interested in mountaineering और उसको हिल्स में काम करना अच्छा लगता है, तो आई थिंक इससे बेटर फोर्स नहीं। नेक्स्ट आपका विंटर स्पोर्ट्स एक्सीलेंस, ये भी आप देख सकते हैं क्योंकि ITBP ऐसी लोकेशन में काम करती है तो आई विंटर स्पोर्ट्स में इनकी पार्टिसिपेशन ऑटोमेटिकली बनती है। स्कीइंग अचीवमेंट्स आप देख सकते हैं, मल्टीपल नेशनल चैंपियनशिप और इंटरनेशनल uh, जो कह लीजिए इवेंट्स रिप्रेजेंट किया है भारत को। Olympic participation representing India in winter Olympic events, और इसके अलावा training facilities, state of the art skiing facilities at high altitude location. जैसे मैंने आपको बताया कि किसी को अगर ये सारी चीजें पसंद है उसके लिए ITBP से बेहतर फोर्स नहीं हो सकती है। रिवर राफ्टिंग फीट्स की बात करें तो ITBP's river rafters have created international history by navigating through the turbulent white waters of Brahmaputra, expedition Indus Challenge, Ganges journey. Again, क्योंकि located in tough locations, they have to be very good in this particular area also. Uh, ceremonial excellence, उसके अलावा रिपब्लिक डे परेड्स में आप देख सकते हैं बहुत अच्छा किया है। Uh, marching excellence, historic tableau in the Republic Day parade, ठीक है जी। रिसेंटली एनवायरमेंटल कंजर्वेशन के लिए they have started doing their best, reforestation, wildlife protection, sustainable practices. This is just I am adding the things. COVID nineteen response में India में, India नहीं वर्ल्ड का largest Covid care centre in Delhi, ठीक है, Sardar Vallabh Bhai Patel Covid care centre, ठीक है, Chhawla camp quarantine facility for Wuhan evacuees. और ये बिल्कुल पहली स्टेज की बात कर रहा हूं जब बहुत ज्यादा डर था, किसी को पता नहीं था कि वायरस क्या है, ठीक है, एक बहुत अलग तरीके का कह लीजिए, मतलब एक फियर फैक्टर भी था बहुत ज्यादा। So multiple multiple quarantine facilities across India. तो ये जो है कोविड नाइनटीन में भी ITBP का एक बहुत क्रूशियल रोल देखा गया। वीआईपी सिक्योरिटी में, so VVIP protection, securing high profile political figures, core focus, potential shift to like border duties, क्योंकि जैसे मैंने आपको कहा कि इंडो चाइना बॉर्डर पर जो बहुत ज्यादा एक्टिविटी नहीं थी वो रिसेंट कुछ ईयर्स में एक्टिविटी बढ़ी है, ठीक है। <clears throat> स्पेशलाइज स्किल्स की बात करें, adapting to changing security needs, ऑब्वियसली विद द टाइम जो है नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं। और अगर हम ट्रेनिंग फैसिलिटीज की बात करें तो ITBP जो ऑफिसर्स की एकेडमी है वो आपके मसूरी में है, and then central training college Alwar, subordinate officers training, basic training college Bhanu Haryana में, C I J W school Belgaum, ठीक है जी, और कर्नाटका काउंटर insurgency. देन आपका specialised animal training, canine training, dogs training के लिए, so search and rescue, yak management, ये इंटरेस्टिंग है, ये आपको ITBP में देखने को मिलता है क्योंकि again serving in high altitude post, so skills for handling yaks in high altitude areas. And then आपका logistical supports using animals for transport in remote areas. Remote areas में जहां पर आपका कोई और ट्रांसपोर्टेशन माध्यम नहीं होगा वहां पर एनिमल्स ही आपके काम आएंगे। फ्यूचर डायरेक्शंस में आप समझ सकते हैं कि टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट, uh, इस पे बहुत ज्यादा फोकस किया जा रहा है, जैसे कि ड्रोन्स है, एडवांस सर्वेलियंसेस है, और इसके अलावा आप कह सकते हैं <clears throat> IT इंफ्रास्ट्रक्चर को इंप्रूव करना, फोकस ऑन साइबर सिक्योरिटी, ये अगला पॉइंट आ गया, modern warfare and ecological role, environmental conservation efforts also, specially जो हम हिमालयन इकोलॉजी में चेंजेस देख रहे हैं उसमें ITBP का भी रोल आता है because they are serving, actually serving over there. So ये था ITBP के बारे में एक ब्रीफ इंफॉर्मेशन। आई होप आपको ये इंफॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। The idea is very clear कि CAPF के बारे में जो बहुत ज्यादा जानकारी नहीं है उसके बारे में थोड़ी बहुत जानकारी लोगों को पता लगे, ठीक है। Specially the students who are preparing for these examinations, they should definitely know about these forces. Thank you so much. जय हिंद, वंदे भारत।